तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो क्लास इलेवेंथ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का जो आपका इंग्लिश कोर्स सब्जेक्ट है, इसकी जो दोनों बुक है आपकी हॉर्नबिल वाली और स्नैपशॉट वाली, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग देखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। आप वन शॉट वाला वीडियो भी कह सकते हैं और वन शॉट में भी वन शॉट वाला वीडियो है। क्यों? क्योंकि लोग अलग अलग आपको यहाँ पर वीडियो देते हैं, हॉर्नबिल के लिए अलग से, स्नैपशॉट के लिए अलग से, और मैं आपको यहाँ पर एक ही वीडियो के अंदर दोनों ही बुक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूँ। न केवल यह इंपॉर्टेंट है, इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन समझ सकते हैं, ठीक है। तो पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा। जो कल आपका एग्जाम होने वाला है यानी कि सत्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस को, और जो आपका उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस को एग्जाम होगा, इस एग्जाम्स के अंदर आपको बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चंस हेल्प करेंगे, ठीक है। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा और अगर आप चाहते हैं कि इसी प्रकार की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहें तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोज़ को बनाने के लिए, ठीक है। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी या घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। आगे बढ़ते हैं, एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी बच्चों के लिए। हमने आपके लिए तैयार किया है पॉलिटिकल साइंस और इंग्लिश के टेन टेन सैम्पल पेपर, यानी दस सैम्पल पेपर हमने पॉलिटिकल साइंस का तैयार किया है और दस सैम्पल पेपर हमने इंग्लिश कोर्स सब्जेक्ट का तैयार किया है, ठीक है। अगर आप अपनी तैयारी को और बेहतर बनाना चाहते हैं तो इन सैम्पल पेपर्स को आप ले सकते हैं। वैसे तो पर सब्जेक्ट का जो प्राइस है वो वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, लेकिन अगर अभी आप लेते हैं तो आपको केवल निन्यानवे रुपये में एक सब्जेक्ट का सैम्पल पेपर देखने को मिल जाएगा। जैसे मान लीजिए आपको इंग्लिश का सैम्पल पेपर लेना है तो इस व्हाट्सअप नंबर पे आपको कॉन्टैक्ट करना है, ठीक है, और उनको बोलना है कि हमारा ये कूपन कोड है V S P zero seven, ये कूपन कोड लीजिए सर और मुझे यहाँ पर पचास प्रतिशत का डिस्काउंट दीजिए, तो आपको वहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। केवल निन्यानवे रुपये में इंग्लिश के दस सैम्पल पेपर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको पॉलिटिकल साइंस का चाहिए तो वैसे ही आप ले सकते हैं। अगर आप दोनों सब्जेक्ट का एक साथ लेते हैं तो आपको कॉम्बो ऑफर में मिल जाएगा, जिसमें केवल एक सौ नब्बे रुपये में यहाँ पर आपको दोनों सब्जेक्ट का दस दस सैम्पल पेपर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको दस रुपये का एक्स्ट्रा छूट देखने को मिलेगा, यानी आपका यहाँ पर दो सौ रुपये तो बच ही गया, साथ साथ दस रुपये और बच जाएगा अगर आप कॉम्बो ऑफर में दोनों एक साथ परचेस करते हैं तो, ठीक है। चलिए एक एक करके क्वेश्चंस को आप देख लेते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए बच्चों क्या पूछ रहा है हमसे कि the poet think that he had lost his childhood, why, what did the poet notice about independent thinking in the poem childhood, ठीक है। तो क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि कवि सोचता है कि उसने अपना बचपन खो दिया है, ऐसा क्यों सोचता है वो, और कवि ने बचपन कविता में स्वतंत्र सोच के बारे में, इंडिपेंडेंट सोच के बारे में क्या देखा। तो इस तरह से आंसर आप लिखेंगे कि poet मार्कस जो है सो कि Naunton believes he had lost his childhood, he believes this because he he has lost the innocence and purity of his childhood. यानी कि कवि मार्कस जो है नाटन का मानना है कि उन्होंने अपना बचपन खो दिया है। वह ऐसा इसलिए मानते हैं क्योंकि उसने अपने बचपन की मासूमियत और पवित्रता खो दी है। ठीक है, When he was a child he believed in the जैसे कि existence of hell and heaven. He also believed that true love existed among adults. He had no egoistic tendencies in his childhood. तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जब वह बच्चे थे तो वह नर्क और स्वर्ग जो होता है, हेवन और जो आपका हेल होता है, उसके अस्तित्व में विश्वास रखते थे कि भैया स्वर्ग भी होता है, नर्क भी होता है। ठीक है, उनका यह भी मानना था कि सच्चा प्यार जो होता है, यानी कि ट्रू लव जिसको आप कह सकते हैं, वो एडल्ट्स के बीच में होता है। बचपन में उनमें कोई अहंकारी प्रवृत्ति नहीं थी, उसके अंदर जो है सो कि बचपन के अंदर कोई भी ईगो होता है ना, वैसा कुछ नहीं था। ठीक है, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं the poet realised that he was different from others and could think independently. He could express his opinion without being influenced by anyone else. This discovery was very important for him because it revealed his abilities for independent thinking and decision making. यहाँ पर कहा जा रहा है कि कवि को एहसास हुआ कि वह दूसरों से अलग है और स्वतंत्र रूप से सोच सकता है। वह किसी अन्य से प्रभावित हुए बिना अपनी राय व्यक्त कर सकता है, किसी से भी बिना इन्फ्लुएंस हुए वह अपनी राय को व्यक्त कर सकते थे। ठीक है, यह खोज उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण थी क्योंकि इससे उनकी स्वतंत्र सोच और निर्णय लेने की क्षमता का पता चलता है। तो इसी तरह से आप आंसर लिख सकते हैं इस क्वेश्चन का कि कवि सोचता है कि उसने अपना बचपन खो दिया है, क्यों? तो मैंने आपको बता दिया। कवि ने बचपन कविता में स्वतंत्र सोच के बारे में क्या देखा वो भी मैंने आपको बता दिया। आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करते चलिए बच्चों, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है बच्चों इसी तरह की वीडियोस को बनाने के लिए। ठीक है, लिटरली बता रहा हूँ, आप एक लाइक करते हैं, लाइक करना तो आपके लिए फ्री है, लेकिन इससे हमारा मोटिवेशन का जो लेवल है वो लाखों करोड़ों अरबों खरबों गुना बढ़ जाता है। ठीक है, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। आगे चलते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहे हैं हमसे कि do you think the title of the play Mother's Day is appropriate, give reasons for your answer. यानी कि यहाँ पर कह रहा है कि क्या आपको लगता है कि ये जो आपका नाटक का शीर्षक है, यानी ये जो आपका रोल का टाइटल है मदर्स डे, ठीक है, ये उचित है यानी सही है, अपने उत्तर के कारण बताइए आप। ठीक है, तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे कि I think the title of the play Mother's Day is appropriate because, यानी कि मुझे लगता है कि जो मदर्स डे वाला ये टाइटल है ये सही है। ठीक है, क्योंकि each and every day is Mother's Day, क्योंकि भैया हर दिन मदर्स डे होता ही होता है। ठीक है, प्रत्येक दिन आप कह सकते हैं मदर्स डे होता है।
Enjoy all days with your mother and make happy, यानी कि अपनी माँ के साथ पूरे दिन का आनंद उठाए और खुश रहे। जाहिर सी बात है भैया, आप भी अपनी माता जी के साथ आनंद लिया कीजिए, मतलब खुश रहा कीजिए। क्योंकि देखिए भैया, जीवन का एक कड़वा सच्चाई यही है कि आ, वैसे मैं ये कहना तो नहीं चाहता हूँ, लेकिन एक कड़वा सच्चाई है कि इस धरती पे जो आया है उनको एक ना एक दिन इस धरती को छोड़कर जाना ही जाना है, ठीक है। तो आप क्या लेकर आए थे, क्या लेकर के जाओगे, ठीक है। आप वैसे ही आए थे और वैसे ही चले जाओगे, ठीक है। ये धन दौलत, ये पैसा संपत्ति सब यहीं रह जाएगा। तो अपनी माता, अपने पिता जो भी है, है ना, उनको भगवान के समान मानिए, जिनको हाथ जोड़ करके मेरा नमन है, और उनके साथ खुश रहा कीजिए। हर दिन को मदर्स डे के रूप में यहाँ पर बिताया कीजिए। ये नहीं कि जो वो मदर डे आता है ना अंग्रेजों वाला, कि ये देखिए हम अपनी मम्मी के साथ आज फ़ोटो खिंचवा रहे हैं, ऐसा वाला आपको नहीं करना है। हर दिन खुश रहा कीजिए, ठीक है बच्चों। आगे देखिए बताया गया है द स्टोरी मदर्स डे और the whole play reveals around the mother's Mrs जैसे कि persons our mother and family definitely face any problem and discuss also solve it. The play जो है कि teach us to be thoughtful and respectful towards our mother mothers. यानी कि यहाँ पर बोल रहा है कि हमारी माँ और परिवार किसी भी समस्या का सामना अवश्य करते हैं, ठीक है। हमारी माताएँ जो होती है और हमारा फैमिली जो होता है हमें बहुत मदद करता है कोई भी इस तरह का समस्या होता है उसको दूर करने में, ठीक है। और यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि यह नाटक हमें अपनी माताओं के प्रति विचारशील और सम्मानजनक होना सिखाता है कि किस तरह से हम अपनी मम्मी को के प्रति अच्छे हो सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर विचारशील कह सकते हैं उसको आप, और उनकी इज्जत कर सकते हैं। तो इस तरह से आंसर आप लिख सकते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं हमसे कि suggest a few instances in the tale of Melon which highlights humour and irony, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि द टेल ऑफ मेलन में कुछ उदाहरण सुझाइए, यानी कुछ उदाहरण बताने, एग्जाम्पल्स बताने आपको जो हास्य और व्यंग को उजागर करते हैं। तो आंसर इस प्रकार से लिखेंगे, the poem is full of humour and satire from beginning to end, यानी कि ये जो कविता है शुरू से अंत तक हास्य और व्यंग से भरपूर है, ठीक है। There is a kind who has built a triumphal arch on the main road of his city, but the same triumphal arch break it crown, ठीक है। यहाँ पर कहा जा रहा है एक राजा है जिसने अपने नगर की मुख्य सड़क पर एक विजयी मेहराब मेहराब बनवाया है, लेकिन वह विजयी मेहराब अपनी मुकुट तोड़ देता है, ठीक है। तो इस तरह से करके आप यहाँ पर पूरा का पूरा रीड कर सकते हैं। इसका हिंदी में आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर राजा दोषियों को सजा देना चाहता है लेकिन अंत में वह खुद ही फांसी पर चढ़ जाता है। राजा जो है भैया दोषी लोग जो होते हैं उनको पनिश करना चाहता है लेकिन लास्ट में वो खुद ही हैंग हो जाता है, यानी कि फांसी पर चढ़ जाता है। राजा मर चुका है लेकिन मंत्री राजा के नाम पर घोषणाएँ करता है। जो मंत्री होता है बच्चों यहाँ पर वो क्या करता है, राजा के नाम पर अनाउंसमेंट्स करता है, ठीक है। और फिर क्या देखने को मिलता है, यह सब विडंबना के उदाहरण है और प्रत्येक पात्र यानी हर एक कैरेक्टर के वर्णन में हास्य है। राजा, मंत्री, शहर का सबसे चतुर व्यक्ति, पार्षद और तरबूज बेवकूफ़ सभी मूर्ख है, ठीक है। यहाँ पर राजा, मंत्री ये शहर के सबसे चतुर व्यक्ति हैं, ठीक है। और वास्तव में यह मूर्खों का राज्य है। यहाँ पर बताया गया है कि वास्तव में ये जो राज्य है, ये किंगडम है, ये मूर्खों का है, ठीक है। एक खरबूजे को ताज पहनाने और उसे सम्मानपूर्वक सिंहासन तक ले जाने से ज़्यादा हास्यपद कुछ नहीं हो सकता। एक तरबूजे को कैसे आप ताज पहना सकते हैं, है कि नहीं? तो ये इसीलिए बोला गया है ये मूर्खों का राज्य है, ठीक है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना है बच्चों। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए बच्चों, चौथा क्वेश्चन हमसे कुछ इस प्रकार से पूछ रहा है कि how has the poet made fun of the system of governance by using phrase just and placid for the kind, ठीक है। How has the poet made fun of the system of governance by using phrase just and placed for the kind. तो इसका हिंदी इस तरह से होगा बच्चों कि कवि ने राजा के लिए न्यायप्रिय एवं शांत वाक्यांश का प्रयोग करके किस प्रकार शासन व्यवस्था का मजाक उड़ाया है। तो आंसर इस प्रकार से लिखेंगे, the principles of laissez faire seem to be well establish in the Melon city. यानी कि यहाँ पर कहा जा रहा है मेलन शहर में अहस्तक्षेप के सिद्धांत अच्छी तरह से स्थापित प्रतीत होते हैं, ठीक है। The king is called just and placed ironically, यानी कि विडंबना यह है कि राजा को न्यायप्रिय और शांत कहा जाता है। भैया राजा को यहाँ पर न्यायप्रिय और शांत कहा जा रहा है, क्या बात है। Justice was not done in the that city, यानी कि उस शहर में न्याय नहीं हुआ है, ठीक है। King was only a title and a symbol, king जो है यानी राजा जो है केवल एक पदवी है, ठीक है, और वो बस एक सिंबल के समान समझ लीजिए, इस तरह से है, ठीक है। और citizens had complete independence in all aspects of their lives, यानी नागरिक जो है उनको अपने जीवन के सभी पहलुओं में पूर्ण रूप से स्वतंत्रता है। Public was real in charge of governance, यानी कि शासन की वास्तविक प्रभावी जनता थी, ठीक है। King had to be hanged as the people demand someone's to be hanged, यानी कि राजा को फांसी देनी पड़ी क्योंकि जनता किसी को फांसी देने की मांग कर रही थी। और लास्ट में लिख देंगे king powerless to protect himself. अब भैया राजा ही पावरलेस था, राजा अपनी रक्षा के लिए खुद ही असमर्थ था, इसलिए भैया उसको क्या करना पड़ा, फांसी पर चढ़ना पड़ा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्या हमसे पूछ रहा है कि the poet's mothers laughed at the snapshot, what did this laugh indicate. तो आंसर इस प्रकार से आपका रहेगा। पहले क्वेश्चन का हिंदी समझ लीजिए। यहाँ पर यह कह रहा है कि कवि की जो माँ है वो स्नैपशॉट पर हंसी, इस हंसी ने क्या संकेत दिया? तो इस हंसी ने ये संकेत दिया कि the dress and behaviour of her cousins Betty and Dolly made the poet's mother laugh, यानी कि पोशाक और व्यवहार ने कवि की माँ को हंसाया। यह स्पष्ट है कि उन्होंने कोई अनोखी पोशाक पहन रखी थी। ठीक है, it is evident that they had put on same जो है quaint dresses which amused her. This laugh indicates her joy at remembering and and है वो incident connected with her past life when she was quite young and free from the tensions and worries of life. यहाँ पर कह रहा है कि जिससे उसका मनोरंजन हुआ। ठीक है, यहाँ पर पूरा आपको मैं हिंदी एक बार बता देता हूँ कि पोशाक और व्यवहार ने कवि की माँ को हंसाया। यह स्पष्ट है कि उन्होंने कोई अनोखी पोशाक पहन रखी थी। वो ये स्पष्ट हो जाता है कि भैया वो कुछ अलग ही पहन रखा था, जब तो हंसाया यहाँ पर, जिससे उनका मनोरंजन हुआ। यह हंसी उसके पिछले जीवन से जुड़ी एक घटना को याद करके उसकी खुशी को दर्शाती है, जब वह काफ़ी छोटी थी और जीवन के तनाव और चिंताओं से मुक्त थी। तो इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं बच्चों। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर छठा क्वेश्चन क्या है कि what is the central idea of Walt Whitman's poem the voice of the rain. यानी कि यहाँ पर कह रहा है कि वॉल्ट जो है सो कि व्हाइटमैन की कविता the voice of the rain का केंद्रीय विचार क्या है, सेंट्रल आइडिया क्या है। तो एक्सप्ले-, इसका आंसर या एक्सप्लेनेशन कुछ इस तरह से होगा कि the poet wishes to express the blessings of birth, growth, change and ultimately rain. It is a water that turn into clouds. यहाँ पर कहा जा रहा है कि कवि जन्म, विकास, परिवर्तन और अंततः वर्षा के आशीर्वाद को व्यक्त करना चाहता है। यह पानी है जो बादल में बदल जाता है। यह क्या है बच्चों? ये पानी है जो बादल में बदल जाता है, मूव्स इन द स्काई। ठीक है, assume strange shapes but ultimately return to earth in the form of water. ठीक है, अजीब आकार धारण कर लेते हैं ये, लेकिन अंततः पानी के रूप में कहाँ पर लौट आते हैं? वो धरती के ऊपर लौट आते हैं। इसी प्रकार से आगे भी बताया गया है कि यह पृथ्वी पर सभी चीज़ों को शुद्ध करता है, स्नान कराता है लोगों को, यानी कि भैया उनको नहाने के काम में आ जाता है और उनमें सुंदरता जोड़ता है। बारिश किसी भी पहचान की परवाह किए बिना अपना कर्तव्य निभाती है। मनुष्य को इससे सबका लेना चाहिए, मतलब इससे सबक लेना चाहिए, सॉरी, और पृथ्वी के संरक्षण का प्रयास करना चाहिए बच्चों। तो इस प्रकार से आंसर आपको लिखना है कि भैया धरती बचाना है, ठीक है। ये नहीं कि भैया एकदम पैसा वैसा कमा रहे हैं और पेड़ पौधा काटो दबा के एकदम, ऐसा नहीं करना चाहिए भैया, धरती बचाओ, ये पैसा वैसा कमा के कहाँ जाओगे, धरती पर तो खर्चा करोगे, ठीक है। तो ये खास ध्यान रखना चाहिए बच्चों। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, the grandmother was not pretty but beautiful, how, यानी कि दादी सुंदर तो नहीं लेकिन खूबसूरत थी, कैसे। अब देखिए कितना मस्त क्वेश्चन पूछ लिया आपसे, यहाँ पर इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, कि जो ग्रैंड मदर थी वो प्रीटी नहीं थी लेकिन ब्यूटीफुल थी, यानी कि सुंदर नहीं थी लेकिन खूबसूरत थी, कैसे भैया। तो आंसर इस प्रकार से लिखेंगे, the grandmother was short, old, fat and slightly bent. For the last twenty years she looked the same and to the author she seemed to old age. Further, it was difficult for him to imagine that she could have been young and pretty, but to him she was beautiful in a, a pristine and peacefully way. He remembered her, her, uh, telling he beds of her जो है कि रोजरी, अ, अनटिंगली करके है, ठीक है। यानी कि दादी छोटी, बूढ़ी, मोटी और थोड़ी झुकी हुई थी। पिछले 20 वर्षों से वह एक ही जैसी दिखती थी और लेखक को वह इतनी बूढ़ी लगती थी कि आगे उसकी उम्र नहीं बढ़ सकती, ऐसा उसको लगता था। किसको लगता था? लेखक को। उसके लिए यह कल्पना करना कठिन था कि वह युवा और सुंदर हो सकती थी, लेकिन उसके लिए वह प्राचीन और शांतिपूर्ण तरीके से सुंदर थी। उसे उसका अपना माला के मोतियों को अथक रूप से बताना याद आया, ठीक है। और लास्ट में आप लिखेंगे हर सिल्वर लॉक्स, अ, ले स्कैटर्ड जो कि ununitedly over her, uh, pale face and her lips continuously move in an individual prayer. She was like the winter's landscape in the mountains cranes and contain. यानी कि यहाँ पर कह रहा है उसके चांदी के बाल उसके पीले झुर्रियों चेहरों पर बेतर, अ, बेतरतीब ढंग से बिखरे हुए थे और उसे होठ लगातार जो है उसके होठ जो है लगातार एक अश्रव्य प्रार्थना में घूम रहे थे। वह पहाड़ों में शीतलकालीन परिदृश्य दृश्य और सामग्री की तरह थी। तो इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं बच्चों। ओके, चलिए आठवां क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है हमसे कि what was the turning point in the author's and the grandmother's relationship, यानी कि यहाँ पर बोल रहा है लेखक और दादी के रिश्ते में यहाँ पर निर्णायक मोड़ क्या था। तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे कि the authors had to be sent to a big city for education. This was the turning point in his and the grandmother's relationship. The author began to receive education in a English medium school. The grandmother could not assist him with his uh, जैसे कि assignment and therefore be, uh, become withdrawn. So, uh, she began to feel lonely and fed uh, sparrows in the afternoons. यानी कि यहाँ पर कह रहा है कि लेखक को शिक्षा के लिए बड़े शहर भेजा गया था एजुकेशन के लिए, यह उस, अ, उनके और दादी के रिश्ते में निर्णायक मोड़ था। ठीक है, लेखक ने अंग्रेजी मीडियम यानी इंग्लिश मीडियम स्कूल जो होता है उसमें शिक्षा प्राप्त करना प्रारंभ कर दिया। दादी उसके काम में उसकी कोई मदद नहीं कर सकी और इसीलिए पीछे हट गई। वह अकेलापन महसूस करने लगी और दोपहर में गौरैयों को खाना खिलाने लगी। तो इस प्रकार से आंसर आप लिख सकते हैं बच्चों। ओके, आगे चलते हैं। नौवां क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि what is your impression about doctor Andrew as a doctor and a human being. तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे, मतलब ये क्वेश्चन में ये पूछा है कि एक डॉक्टर और इंसान के रूप में जो डॉक्टर एंड्रियो था उसके बारे में आपकी क्या धारणा है। तो आंसर इस तरह से होगा कि the birth story is a commentary on how a doctor should really be as a doctor and a human being. Doctor Andrew is an exceptionally जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशियस, compassionate and जैसे कि poisonate human being. Not only does he overcome mental and physical exhaustion to get to Jo Morgan's home that night, but he also uh, almost rebels against that laws of nature to try to bring the uh, जैसे कि stillborn baby back to life, in which he succeed it happens. यहाँ पर कह रहा है आपको कि जन्म कहानी इस बात पर एक टिप्पणी है, एक कमेंट्री करती है कि एक डॉक्टर को वास्तव में एक डॉक्टर और एक इंसान के रूप में कैसा होना चाहिए। डॉक्टर एंड्रियो एक साध-, असाधारण कर्तव्यनिष्ठ, दयालु और भावुक इंसान है। उस रात में जो मॉर्गन के घर पहुंचने के लिए वह न केवल मानसिक और शारीरिक थकावट से उबरते हैं, बल्कि वह मित्र, मित्र जो है कि जन्मे बच्चे को वापस जीवन में लाने की कोशिश करने के लिए प्रकृति के नियमों के खिलाफ लगभग विद्रोह भी करते हैं। जो मरा हुआ बच्चा होता है ना, मृत बच्चा जो होता है, ठीक है, उसको वापस लाने के लिए वो एक तरह से नेचर के खिलाफ चले जाते हैं, जिसमें वह सफल होते हैं। ठीक है, कौन? डॉक्टर एंड्रियो। इसीलिए यहाँ पर बोला गया है कि डॉक्टर एंड्रियो के बारे में आपकी क्या धारणा है एक डॉक्टर और एक इंसान के रूप में। ठीक है, तो इस तरह से आंसर आप लिख सकते हैं। आगे चलते हैं।
दसवां क्वेश्चन देखिए बच्चों, यहाँ पर क्या पूछ रहा है हमसे कि why did the narrators go to Mrs Darling's house and how did Mrs Darling's daughter treat the narrator. तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि जो आपका नरेटर है वो डॉर्लिंग्स के घर में क्यों गया और जो मिसिस डॉर्लिंग्स थी उसकी बेटी ने नरेटर के साथ कैसा व्यवहार किया, वो आपको बताना है बच्चों। तो आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे, the narrator went to Mrs Darling's house to collect her valuable जो कि belongings which her mother had given to her during war time. She wanted to renew her past memories. Unlike Mrs Darling's, the daughters invite the narrators inside her house. She offered her a cup of tea. यहाँ पर कह रहा है कि जो आपका नरेटर है वो डॉर्लिंग्स का बहुमूल्य सामान लेने के लिए अपने घर गया, ठीक है, जो उसकी माँ ने, ठीक है, उसे युद्ध के समय दिया था। वह अपनी पिछली यादों को ताज़ा करना चाहती थी। कौन? नरेटर की बात कर रहा है। और डॉर्लिंग की जो बेटी थी उसने क्या किया, उसके विपरीत उसको आमंत्रित किया यहाँ पर और उसे एक कप चाय जो है वो भी पेश की, ठीक है, ऑफर किया। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं। इसके आगे के क्वेश्चन जो है बच्चों, मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के बता देता हूँ, उसका हिंदी बता देता हूँ और पूरा जो उसका एक्चुअल हिंदी होगा क्वेश्चन विथ आंसर वो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, ठीक है। आपको पहले क्वेश्चन बताता हूँ, ये क्वेश्चन क्या है ग्यारहवा, कि describe the narrator's journey to Mount Kailash with reference to the topographic जो कि वेरिएशन जो कि इनकाउंटर्ड ऑन द वे. यहाँ पर कह रहा है रास्ते में आने वाली स्थलाकृत विविधताओं के संदर्भ में कथावाचक की कैलाश पर्वत की यात्रा का वर्णन करे। तो आंसर यहाँ पर आप देख सकते हैं, हिंदी में भी आंसर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, ठीक है बच्चों, और इंग्लिश में तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं। वीडियो को पॉज करके पूरा का पूरा रीड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन से पहले उसका और थोड़ा सा हिंदी में यहाँ पर आप देख लीजिए और इंग्लिश में भी देख लीजिए बच्चों। चलिए बारहवां क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्या है कि did the boys return the horse because their conscience was hurt और because they were afraid. तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि क्या लड़कों ने इसलिए घोड़ा लौटाया कि उनकी अंतरात्मा को ठेस पहुंची या वे डर गए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आंसर आपको इस प्रकार से लिखना है बच्चों, ठीक है। चलिए परफेक्ट। तेरहवा क्वेश्चन देख सकते हैं, इस तरह से है आपका और आंसर आपको इस प्रकार से लिखते हुए चलना है। अब मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चंस विथ आंसर दिखाता हुआ चलता हूँ, आप देखते हुए चलिए, ठीक है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। वीडियो पॉज करके पूरा का पूरा आप रीड कर सकते हैं बच्चों।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर के 30 तक के जो भी क्वेश्चन है उनका मैं आपको हिंदी में ट्रांसलेशन दिखा देता हूँ कि वो क्वेश्चंस हिंदी में कैसे रहेंगे आपके, ठीक है। ये आप अपनी स्क्रीन पर देखते हुए चलिए। ये जो आपका बोल्ड किया हुआ ये क्वेश्चन है और यहाँ पर आप आंसर भी देख सकते हैं, ठीक है। वीडियो के बीच में मैं नहीं लगा पाया, एडिट यहाँ लास्ट में मैं कर रहा हूँ, तो इनको आप देखते हुए चलिए कैसे क्वेश्चन बनता है और कैसे आंसर आपको लिखते हुए चलना है बच्चों, ओके।
तो बस बच्चों यही था आज का ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसी तरह की वीडियोस आपको देखने को मिलती रहती है हमारे चैनल पे, ठीक है। और अगर आप इंग्लिश का और पॉलिटिकल साइंस का 10-10 सैम्पल पेपर का पीडीएफ बाय करना चाहते हैं तो इस व्हाट्सअप नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कॉम्बो ऑफर अगर आप लेते हैं तो दस रुपये और आपका बच जाएगा, एक सौ नब्बे रुपये में आपको दोनों बीस सैम्पल पेपर देखने को मिल जाएंगे, दस पॉलिटिकल साइंस के, दस इंग्लिश के। अगर आप खाली इंग्लिश का लेना चाहते हैं तो वैसे तो एक सौ निन्यानवे रुपये प्राइस है, लेकिन अगर अभी आप लेते हैं V S P zero seven ये कूपन कोड लगा करके तो केवल नाइन्टी नाइन रुपीज़ यानी निन्यानवे रुपये में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इन सैम्पल पेपर्स को ज़रूर लीजिए, ये बहुत ज़्यादा हमारी तरफ से रिकमेंडेड है, हमारे द्वारा ही बेसिकली बनाया गया है आप सभी बच्चों के लिए, तो आप ले सकते हैं, अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।